Hello and welcome back. आज हम जो है टेस्ट करने वाले tata Tiago EV की जो रेंज का टेस्ट है वो हम करने वाले हैं। मेरे फ्रेंड ने जो है रिसेंटली ही tata Tiago EV जो कार है वो बाय की है और ये जो कार है ये है इसका XT long range variant, यानी कि कंपनी जो है क्लेम करती है कि एक बार रिचार्ज में 315 किलोमीटर आप इसको रन कर सकते हैं। तो अभी आप देख सकते हैं कि ये जो बैटरी है 48% चार्ज है और हमने यहाँ पे जो ट्रिप का मीटर है वो भी जीरो सेट कर दिया है। और अब हम यहाँ से चलने वाले हैं। हम जो है एक नियरेस्ट सिटी में जा रहे हैं, वहाँ पे हमें कुछ काम है, हम वो करेंगे और इसके बाद इसको जो है शाम को हम वापस लेके आने वाले हैं। और आपको एक चीज़ और बता दूँ कि अभी हम जो है हाईवे के ऊपर चल रहे हैं और उसके बाद जो है हम सिटी के अंदर भी जाएंगे, बीच बीच में हम जो है म्यूजिक भी चलाएंगे इसके अंदर और साथ ही में जो है आगे चल के थोड़े टाइम के लिए पाँच या दस मिनट के लिए इसकी जो है एसी भी हम ऑन करेंगे, जिससे हमें पता चल पाएगा कि एक्चुअल रेंज हमें कितनी मिलने वाली है। अभी हम यहाँ से निकल चुके हैं, आपने बैटरी परसेंटेज देख लिया है। बीच बीच में जो है हम आपको दिखाते रहेंगे कि कितनी परसेंट अभी जो है हो चुकी है। अभी हम जो है ड्राइव मोड के अंदर जो है रन कर रहे हैं। इसके अंदर जो है स्पोर्ट्स मोड भी मिलता है देखने को, लेकिन हमारा मोटिव है कि हम गाड़ी को 60-70 के अंदर जो है इसको चलाएं ताकि ये जो है ज़्यादा से ज़्यादा रेंज दे पाए। लेकिन हम बीच-बीच में जो है इसको 90 या 100 भी लेके चलेंगे, क्योंकि एक्चुअली ये काफ़ी एक नॉर्मल केस है। जब आप लेके जाते हो तो हमेशा आपका मोटिव ये नहीं होता है कि आप जो है लोएस्ट जो है स्पीड पे रखो। कई बार जैसे हाईवे वगैरह होते हैं तो वहाँ पे स्पीड जो है 80, 90, 100 तक लोग रखते हैं, तो वही नेचुरल केस सिनेरियो हम यहाँ लेके चलने वाले हैं। उसी के जो है यूज़ के लिए हम इसको जो है 70, 80 से लेके 100 तक भी ट्राई करेंगे। तो इससे जो एक रेंज आएगा वो एक ऐसा रेंज आएगा जो हर आदमी के लिए एक्चुअली फिट हो। बैटरी वगैरह की अगर मैं बात करूं तो इसके अंदर 24 किलोवाट की बैटरी लगी हुई है, जो कि तकरीबन आई होप 24 यूनिट के अराउंड ही जो है कंज्यूम करती है इलेक्ट्रिसिटी को। इससे जो नीचे का जो वेरिएंट है जो कि 250 किलोमीटर वाली जो कार है उसके अंदर 19 किलोवाट की बैटरी आती है, जो कि तकरीबन 19 यूनिट जो इलेक्ट्रिसिटी है वो कंज्यूम करती है। तो यहाँ पे आप जो है आपके शहर के हिसाब से क्या आपके वहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी का रेट है, आप आइडिया लगा सकते हैं कि आपके डेली कितने किलोमीटर का रन होने वाला है और साथ ही में आप जो है इसको कितने टाइम में चार्ज लगाने वाले हैं। अभी जो मेरे फ्रेंड ने जो कार ली है वो तकरीबन इसको जो है हर नेक्स्ट डे अल्टरनेट डे के ऊपर इसको चार्ज करता है, आ, क्योंकि उसका जो डेली रन है वो तकरीबन जो है हंड्रेड किलोमीटर के अराउंड है। इसने जो लॉन्ग रेंज के लिए जो कंपनी 315 कर रही है क्लेम, लेकिन हमने बहुत सारी यूट्यूब वीडियो के अंदर देखा है तकरीबन 220 से लेके 250 किलोमीटर ही इसकी जो है मिल पाती है। देखिए अभी 44 परसेंट बैटरी हो चुकी है। अभी हम जो है बिल्कुल बीच में आ गए ट्रैफिक के। यहाँ पे जो है एक्चुअली रेलवे फाटक था तो यहाँ पे आ गए हैं। इसकी एक अच्छी चीज़ ये है कि यार आप बिल्कुल एक्सेलरेटर से जैसे पैर हटा लेते हैं, उसके बाद तीन, चार या पाँच किलोमीटर पर आवर की स्पीड पे अपने आप चलती रहती है। वहीं डीजल या पेट्रोल इंजन की जो गाड़ियाँ होती हैं, आप उसमें देखते हैं कि वहाँ पे आपको जो है हल्का हल्का पैर रखना पड़ता है एक्सेलेरेटर के ऊपर ताकि वो हल्की हल्की चलती रहे। लेकिन इसके अंदर बड़े ही आराम से आपको जो है पैर हटा लेना है। फोर फाइव किलोमीटर के पर आवर की स्पीड से जो है बड़े आराम से चलती रहेगी। तो ये एक मुझे इसके अंदर एक अच्छा पॉइंट लगा क्योंकि आ, मैं खुद जो है गाड़ी ड्राइव करता हूँ, मेरे पास भी एक्चुअली पेट्रोल की गाड़ी है। तो एक ये थोड़ा कंसर्न होता है बार बार क्लच के ऊपर पैर रखना। तो यहाँ पे इसके अंदर दो ही पैडल है, एक तो ब्रेक का है और एक डायरेक्टली आपको एक्सेलरेटर का मिलता है। तो जो फर्स्ट टाइम इसको ड्राइव कर रहा होगा पेट्रोल या डीजल वाला, उसको थोड़ा अलग से अनुभव होगा क्योंकि इसके अंदर डायरेक्टली खड़े ब्रेक लगते हैं। हम पेट्रोल के अंदर क्या करते हैं, क्लच दबा के फिर ब्रेक दबाते हैं हल्के हल्के, तो उससे काफ़ी स्लो मोशन के अंदर ब्रेक लगते हैं, लेकिन इसमें सडनली एक्चुअली ब्रेक लग जाते हैं। तो ये एक थोड़ा सा मुझे इसके अंदर अलग लगता है। तो अगर आप फर्स्ट टाइम चलाने वाले हैं तो आप जो ब्रेक है उसको जो है थोड़े सही तरीके से इस्तेमाल कीजिए, अदरवाइज डायरेक्टली आपको ऐसा लगेगा जैसे कोई इमरजेंसी ब्रेक लगा दिया हो। अभी देखिए 34 परसेंट जो है ये बैटरी रह गई है और इसने देखिए ट्रिप के ऊपर 32 किलोमीटर दिखा रहा है कि हम 32 किलोमीटर जो है ड्राइव कर चुके हैं। रेंज की अगर बात करूँ तो देखिए 85 किलोमीटर की रेंज दिखा रहा है, लेकिन रेंज एक बिल्कुल ऐसी चीज़ है जिस पे बिल्कुल भी हमें विश्वास नहीं करना है, क्योंकि ये रेंज जो होती है ये ये ऑटोमेटिक कैलकुलेट करते हैं जो कि सही नहीं होती है। तो चलिए अब जो है आगे, अगर आगे की बात करूँ तो हम यहाँ पे वापस आ रहे हैं। बैटरी जो है तकरीबन 26 परसेंट बची हुई है और अभी हम 55 से लेके 60 के अराउंड जो है गाड़ी को रन कर रहे हैं। ट्रिप के ऊपर आप देख पा रहे होंगे 48 किलोमीटर का हमारा रन हो चुका है और यहाँ पे हम जो है बड़े ही स्मूथली चल रहे हैं। लेकिन अभी हम क्या करते हैं, थोड़ी देर में हम इसकी जो है स्पीड हमने गाड़ी में बीच बीच में जो है म्यूजिक तो एक्चुअली चला ही रहे थे, लेकिन बीच बीच में हमने एसी भी जो है चला के रखा था, तो उससे भी आप देख सकते हैं बैटरी परसेंटेज उससे एक्चुअली बहुत जल्दी गिरता है।
बैटरी परसेंटेज दो वजह से गिरेगा, एक तो आप जब एसी यूज़ करते हैं, दूसरा जब आप गाड़ी को जो है काफ़ी स्पीड से चलाते हैं। देखिए अब हम हंड्रेड या वन हंड्रेड टेन पे चला रहे हैं तो इससे बैटरी परसेंटेज बहुत जल्दी ड्रॉप होता है। तो अगर आपको लंबा चलाना है तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप जो है अपनी जो गाड़ी की स्पीड है वो 60 से 70 रखिए, आपकी जो गाड़ी है उसकी रेंज आपको काफ़ी अच्छी मिलने वाली है। हम जब घर पहुंचे तो तकरीबन 80 परसेंट हो चुका था, तो उस हिसाब से इसने हमें जो है तकरीबन 200 की जो है रेंज दी है। नॉर्मल केस के अंदर जब हम एसी वगैरह जो है नहीं चलाते हैं तो तकरीबन 220 से लेकर 250 तक दे देता है, लेकिन गर्मियों में थोड़ा सा ये कंसर्न रहेगा। आज के वीडियो में इतना ही। अगर इस गाड़ी के रिगार्डिंग अगर आपकी कोई और कंसर्न है तो आप हमें बता सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।